नमस्कार दोस्तों क्या आप ऐसा सोचते हैं कि आपकी समस्या या परिसानी बहुत बड़ी है दूसरों की अपिक्षा या फिर आप ये सोच रहे हैं कि मेरी प्रॉबलम पर कोई ध्यान क्यों नहीं देता या फिर आप ये सोच रहे हैं कि आपकी समस्या का सामाधान कोई दूसरा व्यक्ति करेगा तो दोस्तों यहाँ पर भी आप गलत ही सोच रहे हैं क्योंकि पहली बात आप अकेले नहीं हैं जिसके जीवन में किसी प्रकार की समस्या या परिसानी है क्योंकि आज हो या कल कोई भी व्यक्ति ये नहीं कह सकता है कि मुझे कोई समस्या या परिशानी नहीं है अगर कोई ऐसा कहता है तो दोस्तो यकीन मानलो वो सच नहीं बोल रहा है और तो और दोस्तो अगर समस्या या परिशानिया जीवन में ना हो तो हमारा विकास होना लगभग लगभग मुश्किल ही है इसका सादा और सिंपल सा उधारन ये है कि जब हम किसी भी काम को करते हैं तो हमें किसी ना किसी तरह की समस्या का सामना करना ही पड़ता है जब हम उस समस्या का सामना करके उसे पार करते हैं तब ही तो हमें सफलता मिलती है ना तब जाके हमें असली आनंद मिलता है खुसी मिलती है तो दोस्तों एक तरह से देखा जाये तो समस्या तो सही मायनों में हमारी सबसे बड़ी सिक्षक है जो हमें जीवन में समस्या के रूप में हमें सिक्षित करती रहती है और उसी सिक्ष कि आधार पर हम जीवन में आगे बढ़ते हैं इसलिए जीवन में जितनी भी समस्याय आती हैं तो आप इसे इस तरह से समझे कि आपकी समझ उस छेत्र में और ज़्यादा बढ़ने वाली है और दोस्तो समस्याओं का समधान चाहते हो तो आपको यह कहानी जरूर घर सुनी चा किसी सहर में एक व्यक्ति था, वो हमेशा दुखी रहा करता था, उसे हमेशा ऐसा लगता था कि उस से ज्यादा दुखी संसार में कोई और है ही नहीं, जब भी कोई उससे बात करता था तो वो अपनी समस्याओं का बखान करने लगता था थोड़ी देर में साथ वाला व्यक्ती उठकर चला जाता था इस बात से तो वो और भी परिसान हो जाता था कि उसकी बात को कोई सुनने वाला भी नहीं है एक दिन उसे पता चला कि सहर में कोई महात्मा आने वाले हैं जिसके पास सभी समस्याओं का समधान है यह जान कर वो महात्मा के पास पहुँचा उस महात्मा के साथ हमेशा एक काफिला चलता था जिसमें धेर सारे उट भी थे महात्मा के पास पहुँचकर उस व्यक्ति ने कहा गुरू जी मैंने आपका बड़ा नाम सुना है कि आप सभी समस्याओं का समधान करते हैं मैं बहुत दुखी व्यक्ति हूँ मेरे इर्द गिर्द हमेशा बहुत सारी समस्याओं रहती हैं एक को सुलजाता हूँ तो दूसरी पैदा हो जाती हैं मैं अपनी आप बीती किसी को सुनाता हूँ तो कोई सुनता ही नहीं है दुनिया बड़ी ही मतलबी हो गई है अब आप भी बताईए मैं क्या करूँ महात्मा ने उसकी बाते ध्यान से सुनी और कहा भाई मैं अभी तो बहुत ठक गया हूँ परन्तु कल सुबह मैं तुमारी समस्या का समधान अवश्य करूँगा इस बीच तुम मेरा एक काम कर दो मेरे उटों की देखभाल करने वाला आदमी बिमार हो गया है आज रात तुम इनकी देखभाल कर दो जब सभी उट बैठ जाए तब तुम सो जाना मैं तुमसे कल सुबह बात करूँगा अगले दिन महात्मा ने उस आदमी को बुलाया उसकी आखे लाल थी महात्मा ने पूछा तो बताओ कल रात कैसी नींद आई व्यक्ति बोला गुरुजी मैं तो रात भर सो ही नहीं पाया आपने कहा था जब सभी उट बैठ जाए तब तुम सो जाना पर ऐसा नहीं हुआ जब भी कोशिस करके एक उट को बिठाता था तो दूसरा खड़ा हो जाता था सारे उट बैठ ही नहीं पाये इसलिए मैं रात भर सो भी नहीं सका महात्मा जी ने मुस्कुराते हुए कहा मैं जानता था कि इतने उट एक साथ कभी नहीं बैठ सकते फिर भी मैंने तुम्हें ऐसा करने को कहा यह सुनकर व्यक्तिक क्रोधित होकर बोला महात्मा जी मैं आपसे हल मागने आया था पर आपने भी मुझे परिसान कर दिया महात्मा जी बोले नहीं भाई दरसल यह तुम्हारे समस्याओं का समाधान है संसार के किसी भी व्यक्तिकी समस्या इन उटों की तरह ही है एक खत्म होगी तो दूसरी खड़ी हो जाएगी इसलिए सभी समस्याओं के खत्म होने का इंतजार करोगे तो कभी जीवन में चैन से जी नहीं पाऊगे समस्याओं तो जीवन का अंग है इसे महसूस करते हुए जीवन का आनंग लो जीवन में सहज रहने का यही एक उपाय है महात्मा जी की बात सुनकर व्यक्ति के चहरे पर संतोस और सहस्ता के भाव उमड़ पड़े मानो उसे अपनी समस्याओं से निपटने का अचूप मंत्र मिल गया हो तो दोस्तो कहानी से हमें यही पता चलता है कि संसार में हम अकेले नहीं हैं जिसके जीवन में परिसानी और समस्याओं हैं दुनिया के हर एक व्यक्ति के जीवन में कोई न कोई परिसानी कोई न कोई समस्या होती ही है लेकिन उनसे परिसान होने की बजाए उसे मैसूस करके सहज जीवन जीने में ही भलाई है क्योंकि समस्याएं तो समय के साथ चली ही जाएगी लेकिन उससे परिसान होकर हम अपने जीवन को नुक्सान ही पहुंचाएंगे इसलिए दोस्तों समस्याएं आती हैं तो आएं अपना जीवन आराम से भी ताएं उमीद है कहानी आप लोग को पसंद आई हो पसंद आई हो तो लाइक और सस्क्राइब जरूर कीजेगा मिलते अगली कहानी में तब तक के लिए धन्यवाद